स्लाईस काड और युनी काड ए दोनों ही काड आज अजकल मार्केट में बहुत ही ज़यादा सर्चे में हैं बहुत चार लोग इन दोनों काड के बारे में जानना जाते हैं और बहुत चे लोगों को confusion है कि इन दोनों काड में से कौन्छा काड बेस्ट है तो आज के वीडियो में हम इन दोनों कार के comparison जानेंगे कि इन दोनों कार में से कौन्छा कार बेश्ट है इन दोनों कार की खुबिया इनकी खामिया इन दोनों कार में क्या-क्या benefit मिलता है और इन दोनों कार में से आपको कौन्छा कार लेना चाहिए एसी इन कारों के बारे मे और और नौटिफिकेसन ओनange कर दो, जिसे आमारे हर आनेवाले इसीतरी की नईी वीडियो के नईॉटिफिकेसन सबसे पहले आपको मिलती रहे, तो चलिए दोस्तो में आपको सूरू करते हैं तो जब भी आप इस दोनों कार्ड को इस्तमाल करोगे तो आपकी credit history पर conjuban dureman loan show करेगा यानि कि एक personal loan show होगी लेकिन उससे गबरानी की कोई जरूरत नहीं है अगर आप यहाँ पर joby limit का use करोगे उसका time पर repayment करोगे तो आपकी civil history पर कोई भी effect नहीं पड़ेगा बलकि यहाँ पर अगर आप time पर repayment करोगे तो आपका civil score build होगा तो उससे गबरानी की कोई जरूरत नहीं है दोस्तों यहाँ पर हम इन दोनों कार्ड के comparison को point में count करेंगे यानि कि this card में benefit अच्छा रहेगा उसको हम एक point देगे तो इस तरीके से हम इन दोनों कार्ड का comparison देखेगे तो चलिए दोस्तों शुरू करते है तो सबसे पहला point आता है credit limit तो दोस्तों slice में up to 10 लाख रुपे तक की credit limit देखने को मिलती है उसके comparison में unique card की बात करें तो यहाँ पर अभी तक company की तरब से कोई भी official limit देखने की गी है लेकिन बहुत सारे user का कहिन आ है कि यहाँ पर 5-6 लाख रुपे तक की credit limit देखने को मिलती है तो दोस्तों यहाँ पर हम slice को एक point देते है और unique को zero point अब अगला point है EMI facility अगर दोस्तों EMI facility की बात करें तो यह दोनों card में ही आपको 3-month का EMI facility मिल जाती है इन दोनों card में आप जो भी limit का यूज करोगे उसे आप चाहे तो एक मेहने भी भी रीपेमेट कर सकते हो और आप चाहे तो तीन मेहने में divide करके भी रीपेमेट कर सकते हो यानि एक्जामकल की तोर पे समझे तो अगर आपने 15,000 रुपिया का कोई भी spend किया तो उसका आप हर मेहने 5-5,000 रुपिया करके तीन मेहने में पूरा रीपेमेट कर सकते हो और उस पर कोई भी आपको charge देना नहीं पड़ेगा उसके अलावाज दोस्तों स्लाइस में आपको 6 मेहने, 9 मेहने और 12 मेहने तक की EMI facility मिल जाती है लेकिन अगर आप 6 मेहने, 9 मेहने और 12 मेहने का EMI सूच करते हो तो यहाँ पर आपको थोड़ा बहुत charge लग सकता है अगर यहाँ पर हम Unicard की बात करे तो उसमें अभी स्रीफ 3 मेहने का EMI की facility है लेकिन एक कमपनी दावा कर रहे है कि थोड़े समय के अंदर, यानि की कमिन सुन में यहाँ पर आपको 18 मेहने तक का EMI की facility देखने को मिलेगी लेकिन अभी यहाँ पर स्रीफ 3 मेहने के EMI की facility है तो यहाँ पर अगें slice को 1 point मिलता है और Unicard को 0 point उसके बाद दोस्तो अगला point है eligibility तो दोस्तो eligibility criteria के बात करे तो slice card बनवाने के लिए आपकी उम्रो 18 प्लस होनी चाहिए और Unicard बनवाने के लिए आपकी उम्रो 21 प्लस होनी चाहिए यह दोनों card को ही student अपलाई कर सकते है लेकिन सारे student यहाँ पर अपलाई नहीं कर सकते है यहाँ पर कुछ selected college के ही student अपलाई कर सकते है slice card में अगर आपका civil score 700 प्लस है तो भी आप इस card को बनवा सकते हो उसके comparison में Unicard में आपका civil score 750 प्लस होना चाहिए तब यह आप इस card को बनवा सकते हो तो यहाँ पर भी बात करें तो slice card को हम एक point देंगे वर Unicard को फिर से 0 ही point मिलेगा अगला point है card availability अगर दोस्तो card availability की बात करें तो slice card 32 प्लस city में available है और इसके मुकाबले Unicard की बात करें तो यह अभी कुस 8-10 city में ही available है तो यहाँ पर फिर से slice को एक point मिलता है वर Unicard को 0 point मिलता है अब दोस्तो अगला point है cashback offer अगर यहाँ पर हम cashback offer की बात करें तो slice card में हमें 2% का offer देखने को मिलता है और Unicard में हमें 1% का offer देखने को मिलता है लेकिन दोस्तों इस slice card में यह जो 2% का offer मिलता है और सिर्फ कहिने का है यह जो 2% का caseback मिलता है वो कुछ tom के साथ दिया जाता है यहाँ पर जो 2% का caseback दिया जाता है वो slice money यानि कि reward point के रूप में दिया जाता है अगर आपके पास share lakh plus slice money है तो ही आपको 2% का reward दिखने को मिलेगा यानि कि यहाँ पर आप जितना transaction करोगे उसके आधर पर आपको reward दिखने को मिलेगा अन्यते यहाँ पर आपको 1% caseback की मिलेगा यहाँ पर हम यह दोनों का comparison करें तो यह दोनों card को एक एक point मिलता है अब दोस्तो अगला point है additional benefit अगर additional benefit की बात करें तो slice card में एक spark offer दिखने को मिलता है spark benefit मतलब कि slice की app के अंदर एक spark का option होता है वहाँ पर weekly बहुत चारे online brand पर multiple spark offer देखने को मिलते है इनमें चाहा आपको जो भी offer चाहिए उसे drag करना है और वहाँ पर आपको उपर एक card का option दिखेगा उस पर drop करना है तो वह spark offer आपको मिल जाएगा उसके बाद आपने जो भी offer उपर drop किया है उस side से आप कोई भी span करोगे तो उस पर जो भी offer होगा वहाँ आपको मिल जाएगा पार्क offer में आपको 50 रुपिया, 100 रुपिया, 500 रुपिज, 7500 रुपिज, 10%, 20% और 50% तका offer देखने को मिल जाता है और Unicard की बात करें तो इस तरीके का कोई भी offer यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिलेगा तो फिर से दोस्तों यहाँ पर slice को एक point मिलता है और Unicard को 0 point मिलता है अब दोस्तों अगला point है bank transfer तो दोस्तों bank transfer की बात करें तो slice में आपको जो भी limit मिलेगी उसे आप अपने bank में transfer कर सकते हो उसके comparison में Unicard में यह facility आपको देखने को नहीं मिलती Unicard की limit को आप अपने bank में transfer नहीं कर सकते लेकिन दोस्तों slice card में आप जो भी amount bank में transfer करोगे उस पर कुछ interest और fees लगाई जाती है लेकिन हाँ उसे bank में transfer कर सकते है तो यहाँ पर फिल से slice को एक point मिलता है वर Unicard को 0 point मिलता है अब दोस्तों अगला point है repayment option and time जो repayment option की बात करें तो slice में आपको बहुत सारे repayment option मिल जाता है जहां से आप यहाँ पर जो भी limit का यूज करोगे उसका repayment कर सकोगे उसके comparison में Unicard में बहुती कम repayment option देखने को मिलेगा अब दोस्तों repayment time की बात करें तो slice card में bill generate होने के बाद आपको 5 दिन का time दिया जाता है 5 दिन के अंदर आपको repayment करना रहता है और यहाँ पर Unicard की बात करें तो यहाँ पर आपका bill generate हो जाने के बाद आपको 10 दिन का time मिलेगा जिसके अंदर आपको repayment करना रहेगा यहाँ पर दोस्तो स्लाइस की बात करें, तो यहाँ पर बहुत ही कम लेट पेमेंट साज लगाये जाता है, वर यूनिकार की बात करें, तो यहाँ पर थोड़ा ज्यादा लेट पेमेंट साज लगाये जाता है, आप दोनों का साज स्कीन में देख सकते हो, उतना लेट पेमें के लिए refer करते हो तो आपको भी 300 रुपया मिलेगे और सामने वालों को भी 300 रुपया मिलेगे लेकिन उसमें कुछ terms and condition है कि सामने वाला जब एक काड को अप्रू करा के first 100 रुपया का spend करेगा तभी आप दोनों को ios और android में दीखने को मिल जाती है आप दोनों जगह से इस application को डाउनलोड कर सकते हो slice application की बात करें तो एक काफी लंबे समय से market में available है इसलिए काफी update के बात इसका app experience बहुत ही अच्छा हो गया है slice के app में आपको कोई भी glasses या leg देखने को नहीं मिलेगा और यहाँ पर uni app के बात करें तो वो अभी नहीं launch हुई है और उसमें ज्यादा update नहीं हुआ है वो अभी beta version में available है इसलिए यहाँ पर कुछ legs और glasses देखने को मिल सकती है तेकिन future में कुछ update के बात एस सारा problem हट यह दोनों ही card virtual and physical form में आते हैं इन दोनों ही card में ना ही कोई annual fees है ना ही कोई hidden charge है और ना ही कोई joining fees है इन दोनों ही card को sbm bank ने issue किया है इन दोनों card में network विजा करेता है और पूरे इंडिया में 99.95 से 99 merchant के वहाँ पर इस card का use आप कर सकते हो जहाँ पर भी आपका credit card और debit card क use होता है उन सारी जगाओ पर इन दोनों card का use आप कर सकते हो और इन दोनों ही card को आप इसकी app से minus कर सकते हो इन दोनों का virtual card आपको इसकी app में देखने को मिल जाएगा और order करने के बाद physical card 7-10 दिन के अंदर आपके address में आपको मिल जाता है अगर दोस्तों मेरा personal opinion जाने तो यह दोनों card ही बहुत ही अच्छे card है slice card बहुत ही लंबे समय से market में available है इसलिए यहाँ पर आपको ज़्यादा benefit और cashback देखने को मिलता है वर unique card अभी नए नए लोंच हुआ है इसलिए यहाँ पर आपको बहुत ही कम benefit और cashback देखने को मिलेगा तो मेरा opinion यह है कि आप पहल slice card के लिए apply करो slice card को मिलने का सांच बहुत ज़्यादा है क्योंकि यह ज़्यादा city में available है अगर आपको slice card नहीं मिलता तो unique card भी best ही है आप उसका बे use कर सकते हो दोस्तों आप इस दोनों card को बनवाना चाहते हो तो इन दोनों के उपर मैंने already video बना के रखा है उस video के link description में मिल जाएगी और आपको i button भी मिल जाएगी आप वहाँ पर जाके इन दोनों card के video देख के बनवा सकते हो तो चलिया दोस्तों आज के video बस इतना ही उमिद करते हैं कि आपके video पसंद नहीं होगी अगर video पसंद नहीं हो तो like, share और subscribe पनना ना भूले और इन दोनों card में कोई query है तो आप मुझे comment में पूछ सकते हो तो चलिए दोस्तों मिलते हैं को और दमक तर वीडियो के साथ तब तक लिए